Hello friends, GEARUP CLASSES में आप सभी का स्वागत है। हम लोग एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करने के चरण में हम लोग आज दूसरे स्लाइड को शुरू करने जा रहे हैं, जिनमें से हम लोग सीरियल 31 से लेकर के सीरियल 60 तक के प्रश्न जो इतिहास से संबंधित हैं को कवर करने की कोशिश करेंगे। और इस क्रम में जो पहला प्रश्न आपके सामने है वो है, सिंहभूम को पोरहाट के सिंह राजाओं की भूमि कहा गया है, ये किस राजपूत वंश से संबंधित थे? इसका आंसर होगा ये राठौर वंश। आपके सामने राठौर, गुर्जर, परमार और चालुक्य चार ऑप्शन थे, जिनमें से जो पहले हमने डिस्कस किया था सिंहभूम के पोरहाट के राजाओं की भूमि के बारे में, किस प्रकार से सिंह वंश इसका नाम पड़ा था, जिनमें से हम लोग बताए थे कि जो सिंह जो बोगा जनजातियों का प्रमुख देवता है, सर्वोच्च देवता माना जाता है, और वह जनजाति देवताओं के नाम से ही सिंहभूम क्षेत्र पड़ा था। और इसी के संदर्भ में जो सिंहभूम क्षेत्र में वहाँ पर राजपूत वंश आकर के बसे थे वो राजस्थान के राठौर राजपूत थे। तो इस प्रकार से हम लोगों ने देखा कि पोरहाट के जो सिंह राजाओं का जो संबंध रहा है वो राठौर से संबंध रहा है जो राजस्थान के थे। इस प्रकार से 31 का आंसर हुआ ये राठौर वंश। Now next question जो आपके पास है, प्राप्त विवरणों के अनुसार सिंहभूम क्षेत्र में सिंह वंश की कितनी शाखाओं का शाखाओं ने शासन किया? यदि आप सिंह वंश को देखें तो इनमें से प्रमुख रूप से दो शाखाओं ने शासन किया है, इस प्रकार इसका आंसर बी होगा दो। यदि आप देखें सिंह वंश के राजवंशियों को तो सातवीं सदी में ये राठौर राजपूत झारखंड आगमन करते हैं और इस संदर्भ में आठवीं सदी से यह शासन करना प्रारंभ करते हैं, जो तेरहवीं सदी तक तेरह शासकों ने मिलकर के शासन किया। और इसके बाद से तेरहवीं शताब्दी से लेकर के अंग्रेजों के दमन तक में इन लोगों ने शासन प्रारंभ करते रहे। जो पहली शाखा थी इसका जो फाउंडर था वो काशीनाथ सिंह था और दूसरी जो शाखा था इसका जो फाउंडर था वो दर्प नारायण सिंह था। और इस प्रकार से यदि आप लोग देखें कि सिंहभूम क्षेत्र में जो सिंह वंश की जो शाखाएं थी उनकी संख्या दो थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागवंश के किस शासक ने अपनी उपाधि राय के बदले कर्ण रखी थी? गंधर्व, रघुनाथ, भीम और प्रताप ने। तो इसका आंसर होगा भीम ने। यहाँ पर आप देखोगे कि भीम राय जो राय की उपाधि चल रही थी नागवंशियों का, फनी मुकुट राय के बाद में देखोगे प्रताप राय, ये इस प्रकार से जितनी सारे यहाँ के शासक हुए नागवंशी हुए उन लोगों ने राय की उपाधि ली थी। लेकिन भीम राय जो कलचुरी वंश से अपना संबंध रखते थे उनसे वो प्रभावित थे और कलचुरी वंश में जो उपाधि हुआ करता था वो कर्ण की उपाधि हुआ करती थी और उसी से प्रभावित होकर के नागवंशी के रूप में यह पहला शासक हुआ जिसने राय के स्थान पर कर्ण की उपाधि रखी। इस प्रकार से जो 33 का आंसर होगा वो सी नंबर होगा, Bhimkarna. Now next question, पलामू पर रक्सेलों का काफ़ी लंबे समय तक शासन रहा। रक्सेल किसके द्वारा अपदस्थ किए गए? सवाल कहती है कि रक्सेल को किसके द्वारा हटाया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, चेरो, खरवार, गोंड, इनमें से कोई नहीं। यदि आप लोग देखें इसका आंसर होगा चेरो, ए नंबर, क्योंकि सोलहवीं शताब्दी में पलामू के क्षेत्र में, झारखंड के पलामू क्षेत्र में पहले रक्सेलों का शासन था, जिसने सरगुजा के साथ में मिल करके इसने शासन किया, और बाद में सोलहवीं सदी में चेरो ने आकर के, ये भी राजस्थान से ही आए हुए लोग थे और ये भी राजपूत वंश से संबंध रखते थे। इन लोगों ने रक्सेलों को या पदस्थ करके अपना सत्ता को वहाँ पर कायम किया। इस प्रकार से यदि थर्टी फोर का आंसर आप देखें तो रक्सेल के बाद कौन आए, तो उसका आंसर होगा ये Chero. Now next question is, निम्न में से किस राज्य की स्थापना दक्षिण भारत से या हंस राजदेव ने की? काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसके इसका आंसर के रूप में आपके पास चार ऑप्शन है, कुंडा, केंदी, छे और खड़गडिया। तो इसका आंसर होगा खड़गडिया। यदि आप लोग देखें खड़गडिया राजवंश, जिसका बॉर्डर आप देखें देवघर जिला के पास में लगती है और रामगढ़ राज्य के पास से लगती है, तो इस यदि राज्य के बारे में हम लोग देखें तो इसका फाउंडर ही था हंसदेव राय, और हंसराज देव ने इसकी स्थापना किया था। और इस संदर्भ में यदि देखें हंसदेव राय साउथ इंडियन थे और वहाँ से आने के बाद वो नॉर्थ इंडियन में जो ब्राह्मण थे उनसे इसने पारिवारिक वैवाहिक संबंध स्थापित किए, और वैवाहिक संबंध स्थापित करने के बाद में इसने खड़गडिया राज्य की स्थापना भी किया। तो इस प्रकार से यदि आप लोग देखें तो साउथ इंडिया से नॉर्थ इंडिया में आकर के विवाह का संबंध स्थापित करके एक राज्य को स्थापित करने का जो श्रेय जाता है वो हंसराज देव को जाता है, और जिस राज्य की उसने स्थापना किया था उस राज्य का नाम खड़गडिया था। इस प्रकार से थर्टी फाइव का जो आंसर होगा, हंसदेव राय ने किस राज्य की स्थापना की, तो उसका आंसर होगा डी खड़गडिया राज। Now next question is, Ramgarh राज्य की स्थापना 1368 में बाघदेव सिंह ने की थी। इस राज्य की पहली राजधानी कहाँ थी? यदि आप लोग देखें इस प्रश्न काफ़ी अच्छा प्रश्न है। यह प्रश्न का डिमांड है कि जो बाघदेव सिंह ने रामगढ़ राज्य की स्थापना किया था, इसका राजधानी, पहली राजधानी कौन था? चार ऑप्शन है, सीसिया, उर्दा, बादाम, रामगढ़। ये सभी रामगढ़ राज्य की राजधानी रही है। रामगढ़ राज्य की छह राजधानियां रही है, जिनमें से जो पहली राजधानी रही है वो है सीसिया, दूसरी जो राजधानी रही है वो उर्दा है, तीसरी राजधानी बादाम है, चौथी राजधानी रामगढ़ है, पांचवी राजधानी इचाक है और छठी राजधानी पद्मा है। इस राज्य की स्थापना करने के पीछे का यदि हम लोग बैकग्राउंड को देखें तो बाघ देव और सिंह देव नामक दो भाई जो प्रताप कर्ण या प्रताप राय के अंडर में काम कर रहे थे, ये अचानक रामगढ़ के क्षेत्रों में आई हुई कुछ उपद्रवी घटनाओं को दबाने के लिए इन लोगों को उसके दमन के लिए भेजा गया और वहाँ पर जाकर के बागदेव सिंह ने अपनी जो कुशलता का परिचय देते हुए उसका दमन किया और इससे खुश होकर के, क्योंकि बागदेव सिंह ने रामगढ़ राज्य की राजा को एक अन्य युद्ध में सहयोग भी किया था जिससे उसको विजय प्राप्त हुई थी, यह खुशी होकर के उस क्षेत्र, रामगढ़ राज्य के क्षेत्र की जो भूमि के ऊपर में आधिपत्य स्थापित करने का इसको यह अनुदेश दिया और इस प्रकार से वहाँ पर बागदेव सिंह ने अपने राज्य की स्थापना किया, जिसका जो कैपिटल उसने फाउंड किया उस कैपिटल का नाम सिसिया था। तो इस प्रश्न का यदि हम लोग आंसर देखें कि रामगढ़ राज्य की स्थापना तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में बागदेव सिंह ने कहाँ कैपिटल स्थापित करके की थी, तो उसका आंसर होगा ये Sisia. Now next question, Chota Nagpur क्षेत्र में पाए जाने वाले हीरे की चर्चा निम्नलिखित में से किस दो मुगल कालीन विदेशी यात्रियों ने की थी? यदि आप लोग देखें, चार ऑप्शन आपके पास में है, वर्नियर और ट्रेवर्नियर, वर्नियर और फिंच, मनुची और Fitch, Hawkins and Thomas Roe. इसका आंसर ए होगा, वर्नियर और टेवर्नियर। यदि आप लोग देखें प्रश्न का डिमांड जो है कि छोटा नागपुर क्षेत्र में पाए जाने वाले हीरे की चर्चा, यदि आप लोग चाणक्य का अर्थशास्त्र देखें तो वहाँ पर इस बात की चर्चा की गई है कि इंद्रवानक की नदियों में जो शंख और ईब नदियों के बीच का इलाका होती है वहाँ पर हीरे पाए जाने की चर्चा की गई है। लिहाजा कहा जा सकता है कि पहले से ही झारखंड के वह क्षेत्र जो दक्षिणी कोयल नदी के किनारे और शंख नदी के आसपास का क्षेत्र है, उस नदी में हीरा पाए जाने के कारण से काफ़ी प्रसिद्ध और फेमस रहे और चर्चा में रहे हैं। और यही चर्चा और यही जानकारी मुगलों के संदर्भ में भी आया और मुगल यात्रियों ने भी, जिनमें से वर्नियर और ट्रेवनियर ने हीरे पाए जाने के बारे में काफ़ी कुछ लिखा और जाना और इस कारण से मुगल जो शासक थे वो इस क्षेत्र की ओर आकर्षित हुए। इस प्रकार से यदि हम लोग देखें, हीरे की चर्चा दो मुगल कालीन विदेशी यात्री जिसने की है उसका नाम है वर्नियर और ट्रेवर्नियर। इसका आंसर ये होगा। Now next question is, Jahangir की आत्मकथा तुजुके जहांगीर में किस नागवंशी शासक की चर्चा हीरे के पारखी रूप में की गई है? यह भी हमने डिस्कस किया कि मुगल कालीन जो भी शासक था वो हीरे झारखंड में हीरे पाए जाने के कारण से काफ़ी ज़्यादा वो आकर्षित हुए। आपके सामने जो चार ऑप्शन है वो है मधुकरण शाह, दुर्जन शाह, अर्जुन शाह और कर्ण शाह। जो हीरे की हीरे के बारे में अच्छी जानकारी रखता है, जो हीरे के परख के बारे में अच्छी जानकारी रखता है, और इसका जो आंसर होगा वो होगा बी दुर्जन शाह। दुर्जन शाह के बारे में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी कही जाती है जो उसके साथ घटी है कि दुर्जन शाह जिस हीरे के कारण से बंद हुए थे, बंदी हुए थे, जेलों में गिरफ्त हुए थे, उसी हीरे के कारण से यह जेल से छूटे भी। और दुर्जन शाह को हीरे के बारे में काफ़ी ज़्यादा पारखी थी। इसी हीरा को लेने के लिए जहांगीर के शासनकाल में इसे बंदी बनाया गया था।
ताकि इनसे ये हीरा ले सकें, इनको डिफीट करके इनसे हीरा को प्राप्त कर सके। और जब डिफीट करने के बाद जब यह अरेस्ट किया गया दुर्जन शाह को, तो फिर इसे ग्वालियर के किले में इसको कैद कर दिया गया। लेकिन जब वह कैद में ही थे, कैदबंदी में ही थे दुर्जन शाह, उसी समय इसके साम्राज्य में एक नीले कलर के हीरे के ऊपर में डिस्प्यूट आती है, बैंगनी और नीले कलर के हीरे की क्वालिटी के ऊपर में वाद विवाद छिड़ जाता है। तो इसके ऊपर में इतनी चर्चा होने के बाद में कोई नकली कोई असली कहता है। फिर बाद में जहांगीर को पता चलती है कि जो इस हीरे को बतला पाएगा, परख पाएगा कि यह सही है या गलत है, उनको हम पुरस्कार रूप में दिया जाएगा। फिर उसे पता चलता है कि जो दुर्जन शाह जो कैद है ग्वालियर के किले में, वो इनकी पारखी के बारे में बता सकता है, क्योंकि उसे इसके बारे में काफ़ी अच्छी जानकारी है। तो यह बात जान करके शाही फरमान जारी किए जाते हैं कि दुर्जन शाह को शाही दरबार में बुलाया जाए। वो पेश होते हैं शाही दरबार में और फिर वो हीरा की जो परख है वो जहांगीर को बता देता है और इससे खुश होकर के जहांगीर उसके सामने दो मांगे रखती है कि आप कुछ भी दो चीज़ें मांग लो। फिर दुर्जन शाह मांगते हैं कि हमारा जो मुझे और मेरे परिवार जो ग्वालियर के किले में बंद हैं उन्हें रिहा किया जाए और हमें सौ सम्मान अपने राज्य की भी वापसी की जाए। और इस कारण से जहांगीर ने उसकी इस डिमांड को मानता है और दुर्जन शाह को छोड़ दिया जाता है। तो काफ़ी अच्छी चीज बातें ये कही जाती है कि दुर्जन शाह जिस हीरे के कारण से बंद हुए थे उसी हीरे के कारण से वह बंदी से छूट गए। तो इस प्रकार से जो हम लोग हीरे के पारखी के रूप में किस नागवंशी शासक का नाम आता है तो उसका आंसर होगा B Durjan Shah. Now next option, जो आप नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नागवंशी शासक ने मुगलों के कैद से जहांगीर के काल में छूटने के बाद राजधानी दोईसा में स्थापित कर यहाँ अनेक सुंदर आवासीय भवनों और मंदिरों का निर्माण कराया? देखिए, हमने जो चीज़ें डिस्कस की अभी कि दुर्जन शाह जो छुट बंदी से छुट करके आए हैं, वही वापस या करके जब नागवंशी छोटा नागपुर खास में वापस आए तो इसने अपनी कैपिटल को चेंज कर लिया और कैपिटल दक्षिणी कोयल नदी और तीन तरफ से पहाड़ियों से घिरी हुई एक सुरक्षित जगह जो आक्रमण की दृष्टिकोण से काफ़ी डिफ़िकल्ट हो, ऐसे जगह पर उसने अपनी राजधानी को बनाया। जो स्थान था वो दोईसा था। तो दोईसा को उसने अपना कैपिटल के रूप में चुना। जो आपके पास चार ऑप्शन था, दुर्जन शाह, मधुकरण शाह, अर्जुन शाह, कर्ण शाह, इसमें जो आंसर होगा वो दुर्जन शाह होगा। और इसने जो कैपिटल दोईसा को बनाया, इसके चारों तरफ में उसने गड्ढे खुदवाए, उनमें से इसने पानी भरे ताकि कोई भी आक्रमणकारी जो प्रवृत्ति के लोग हैं वो डायरेक्ट हमारे साम्राज्य तक, हमारे कैपिटल तक में आक्रमण ना कर पाए। और इस प्रकार से जो इसका सटीक आंसर होगा वो दुर्जन शाह ही होगा। Now next question, पूरे झारखंड प्रदेश में निम्न में से वह कौन सा जिला था जो पूरी तरह मुस्लिम आक्रमण से अछूता रहा? सिंहभूम, हजारीबाग, धनबाद, गिरिडीह। तो इसका जो आंसर होगा वो धनबाद होगा। हम, मैं इस बात को बता दूं कि जो झारखंड में सबसे पहले जो मुस्लिम आक्रमणों का प्रक्रिया शुरू किया गया वो शेर शाह सूरी के द्वारा किया किया गया और झारखंड में मुस्लिमों का प्रवेश का मार्ग भी प्रशस्त शेर शाह सूरी के द्वारा ही किया गया। जहांगीर के शासनकाल में ही यदि आप लोग देखें तो मुगल काल की सत्ता के ऊपर में शेर शाह सूरी ने अपना वर्चस्व कायम किया और उसके बाद उसने अपना आश्रय स्थली के रूप में झारखंड को चुना और झारखंड के जंगलों में वो छापामार युद्ध के लिए प्रारंभ किया। तो इन सारे क्रम के दौरान में यदि आप देखें तो इनका जो प्रमुख क्षेत्र था कार्य करने का वो रोहतासगढ़ था, जो बिहार में पड़ता है। आपको पता है कि सासाराम में इसके पिताजी नौकरी करते थे, तो सासाराम, रोहतासगढ़ और पलामू ये सब आसपास के क्षेत्र हैं और यहाँ पर ही उसने अपना दबदबा पलामू से लेकर अन्य पार्ट में किया और पूरे पार्ट में इसने अपने आप के अपने अंदर में झारखंड को करने के चक्कर में जो पूर्वी पार्ट धनबाद का था वो इनसे अछूता रह गया। या अपेक्षाकृत कि सिंहभूम, हजारीबाग और गिरिडीह को इसने अपने अंदर में कर लिया था। तो इस प्रश्न का जो आंसर है कि मुस्लिम आक्रमण से कौन सा क्षेत्र अछूता रह गया, उसका आंसर होगा C Dhanbad. Now next question is, Chota Nagpur खास में अंग्रेजों के प्रवेश के समय यानी कि 1771 में किस नागवंशी शासक का शासन था? जो यह प्रश्न आपके सामने है, इसमें पूछा गया अंग्रेजों के प्रवेश के समय नागवंशी शासन का शासक कौन था झारखंड में? दर्पनाथ शाह, राम शाह, येनी शाह, यदुनाथ शाह। यदि आप लोग अंग्रेजों का प्रवेश के बारे में देखें तो ढलभूम क्षेत्र से अंग्रेजों का प्रवेश सत्रह सौ सड़सठ में हुआ, जहां पर उसने ढालवंश के राजा से फाइट करते हुए वो अंदर आए। और 1771 में जब वह छोटा नागपुर खास के क्षेत्र में आ गए तो उस समय जो वहाँ पर राजा था उसका नाम था दर्पनाथ शाह। तो इस प्रकार से यदि आप लोग देखें काफ़ी ज़्यादा फाइटिंग हुई, अंग्रेजों ने सारे क्षेत्रों को अपने अंदर में किए, अंग्रेजी फरमान जो है झारखंड के सभी क्षेत्रों पर लागू हुआ और एक लंबे समय तक भारत की आज़ादी तक उसने झारखंड के ऊपर में शासन किया। और नागवंशी ही ऐसा शासक था जो अंग्रेजों के साथ अन्य शासकों की तुलना में अपने आप को कायम रख पाया और अंतिम तक में ये अपने अस्तित्व को बचाए रखा। और झारखंड में एक बार ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है कि झारखंड में शासन करने वाले जो क्षेत्रीय राजवंशों में सबसे ज़्यादा समय तक किसने शासन किया, तो वो नागवंशी, नागवंशों ने शासन किया, नागवंशियों ने शासन किया। तो फिलहाल जो इस प्रश्न का आंसर है कि जब अंग्रेज का प्रवेश हुआ तब नागवंश का शासक कौन था, तो उसका आंसर होगा A number Darpnath Shah. Now next question is, अंग्रेजों का झारखंड क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रवेश सत्रह सौ सड़सठ में किस ओर से हुआ? अभी अभी हमने इसमें चर्चा किया, जिनमें से आपके पास चार ऑप्शन है, सिंहभूम, पलामू, छोटा नागपुर, खास, इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा सिंहभूम क्षेत्र की ओर से प्रवेश किया, जहां पर हम लोग बोले ढलभूम क्षेत्र, वो पूर्वी सिंहभूम का पूर्वी भाग को ही ढलभूम क्षेत्र कहा जाता है। और ढलभूम क्षेत्र ढाल विद्रोह हुआ था, जगन्नाथ ढाल जिसका, जिसने नेतृत्व किया था नीमू ढाल के अगेंस्ट में, जो उनके भाई थे, अंग्रेजों के षड्यंत्र के कारण उसे राजगद्दी दे दी गई थी, जिसने अत्याचार रवैया अपनाया। और फिर ढाल विद्रोह में जब जगन्नाथ ढाल को पुनः उस गद्दी पर बैठा दिया गया अंग्रेजों के सहयोग से, तो फिर यह विद्रोह शांत हुआ और इस प्रकार से अंग्रेजों का प्रवेश झारखंड की तरफ से हो गया। जो इस प्रश्न का आंसर होगा, इनमें से अंग्रेजों का झारखंड में किस तरफ से प्रवेश हुआ, तो उसका आंसर होगा सिंहभूम की तरफ से प्रवेश हुआ। Now next question is, Chota Nagpur खास में निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा वर्तमान जिला शामिल नहीं था? यदि आप छोटा नागपुर के पूरे क्षेत्र को देखें, इसके विस्तार को देखें, तो आपको रांची, लोहरदगा, गुमला, ये सब पूरा का पूरा इसका सेंट्रल पार्ट ऑफ छोटा नागपुर माना जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो ए नंबर पलामू। पलामू जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ जो झारखंड है, झारखंड के उत्तरी भाग में है, वो छोटा नागपुर खास के जो क्षेत्र थे उससे बाहर में थे। ये पलामू जिस क्षेत्र के अंदर में आता था वो चेरो के अंदर में आता था, वो रक्सेल के अंदर में आता था, वो छोटा नागपुर खास के अंदर में नहीं आता था। इस प्रकार से इसका आंसर होगा Palamu, A number. Next question is, Chota Nagpur के किस क्षेत्र पर अधिकार करने में ईस्ट इंडिया कंपनी को सबसे लंबा समय लगभग सत्तर वर्ष लगा? आप देखें इस चार ऑप्शन आपके पास में है, धनबाद, कोल्हान, हजारीबाग, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा कोल्हान। ये अंग्रेजों को यदि संघर्ष झारखंड में देखें तो जो सबसे ज़्यादा संघर्ष अंग्रेजों को करना पड़ा था वो कोल्हान क्षेत्र में करना पड़ा था। कोल्हान झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले में एक क्षेत्र है जो मध्य और पूर्वी तरफ में हाईलैंड, अभी यदि हम लोग बात करें तो कोल्हान हाईलैंड के रूप में हम लोग जानते हैं, कोल्हान उच्च भूमि के रूप में। और इस क्षेत्र में हो लड़ाका के कारण से ये काफ़ी लंबा संघर्ष चला और इस कारण से यदि आप देखें तो सेवेंटी ईयर लग गया इनको। सत्रह सौ सड़सठ में अंग्रेजों का प्रवेश हुआ और अठारह सौ सैंतीस में यानी कि सेवेंटी ईयर का टेन्योर लगा कोल्हान क्षेत्र पर इनको अपना आधिपत्य स्थापित करने में, जो सबसे ज़्यादा लंबा समय अंग्रेजों को झारखंड में लगा था। तो इस प्रकार से जो इसका आंसर होगा वो बी नंबर कोल्हान होगा। Now next question is, छोटा नागपुर में कंपनी शासन के विरुद्ध प्रारंभ में अनेक विद्रोह हुए। नीचे स्तंभ में विद्रोह स्थलों और स्तंभ दो में नेताओं के नाम दिए गए हैं। दोनों स्तंभों को मिलाते हुए दिए गए कूटों में से उत्तर का चयन करें। स्तंभ वन में विद्रोह, स्तंभ दो में नेता, पलामू, छोटा नागपुर, ढालभूम, रामगढ़ है और इधर नेता दर्पनाथ शाह, जयनाथ सिंह, मुकुंद सिंह और जगन्नाथ ढाल। अभी हमने चर्चा किया कि जगन्नाथ ढाल ने ढाल विद्रोह का, तो आप लोग इस चीज़ को बिल्कुल मैच कर सकते हैं। सी जो होगा वो चार नंबर से मैच करेगा। रामगढ़ डिस्कस करेंगे रामगढ़ राज्य के बारे में मुकुंद सिंह, और पलामू का जयनाथ सिंह था, वो छोटा नागपुर का दर्पनाथ सिंह था। इस प्रकार से यदि आप लोग देखें, ये two B one C four D three A number इसका आंसर होगा। Now next question is, Palamu के दुर्ग पर ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकार कब हुआ? तो पलामू का जो अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी पर हुआ वो चार ऑप्शन है। आपको टाइम सेशन पूछा गया है, सत्रह सौ चौहत्तर, सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ बहत्तर, सत्रह सौ इकहत्तर। इसका जो आंसर होगा वो सत्रह सौ इकहत्तर होगा। यदि आप लोग देखें पलामू के दुर्ग पर ईस्ट इंडिया कंपनी के आधिपत्य की उस घटनाक्रम को, तो लेफ्टिनेंट कैमोक को ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भेजा जाता है पलामू के दुर्ग पर अपना कब्जा जमाने के लिए। जैसे ही वो कब्जा जमाने के लिए वहाँ पर चलता है तो इस क्रम में जयनाथ सिंह वहाँ पर होते हैं पलामू में, और जयनाथ सिंह को एक लेटर दे करके भेजा, कहा जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा कि आप पलामू के किले को कंपनी के हवाले कर दो। लेकिन जो जयनाथ सिंह है वो कंपनी को यह बात के लिए आश्वस्त करते हैं कि हमको सोचने के लिए दस दिन का समय दो। ईस्ट इंडिया कंपनी इस बात को बखूबी जान चुका होता है कि वो दस दिन का समय हमारे खिलाफ सेना को इकट्ठा करने के लिए ले रहा है। इसके बावजूद भी ईस्ट इंडिया कंपनी ने जयनाथ सिंह को दस दिन का समय सोचने के लिए दिया, लेकिन ये ईस्ट इंडिया कंपनी का प्लान ए था। प्लान बी के तहत उसने अपनी एक सैन्य टुकड़ी को औरंगाबाद की तरफ से युद्ध के लिए तैयार करके भेज दिया आक्रमण के लिए ही, कि यदि वो आक्रमण की कोई रवैया को अपनाता है तो हमारी सेना तैयार रहे पलामू के विरुद्ध में। और इसी क्रम में बाद में उसने दस दिन के बाद में एक लेटर उनका रिप्लाई देता है उस लेटर का जयनाथ सिंह के द्वारा कि यदि आप हमें जीवन, सम्मान और उत्तराधिकार की गारंटी देते हैं तो मैं पलामू का किला आपके हवाले में कर दूंगा। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी ने जयनाथ सिंह के इस प्रपोजल को अनएक्सेप्टेड कर दिया, उसने स्वीकार नहीं किया और परिणाम केवल और केवल एक रह गया, युद्ध और केवल युद्ध। और परिणाम स्वरूप घमासान युद्ध हुआ और सत्रह सौ इकहत्तर में जो पलामू के शासक जयनाथ सिंह थे वो हार गए और ईस्ट इंडिया कंपनी का पलामू के किले के ऊपर में, दुर्ग के ऊपर में कब्जा हो गया। नए किले पर भी कब्जा हो गया, पुराने किले के ऊपर भी कब्जा हो गया। और इस प्रकार से जो पार्टिकुलर इस प्रश्न का आंसर होगा कि पलामू के दुर्ग पर ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकार कब हुआ, तो इसका आंसर होगा डी, सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में। Now next question is, किस जनजाति विद्रोह की चर्चा कार्ल मार्क्स ने अपनी पुस्तक वाइनॉट्स ऑन इंडियन वेस्टनी में की है? अब देखिए यहाँ पर कार्ल मार्क्स जो एक पश्चिमी दार्शनिक माने जाते हैं, उसने झारखंड में होने वाले एक विद्रोह के बारे में अपनी पुस्तक में इसकी व्यापकता को लेकर के चर्चा की है कि लोगों ने अपने अस्तित्व और अपने अधिकार और अपनी ज़मीनी लड़ाई करने के लिए किस प्रकार से और कितनी तीव्र गति से एक विद्रोह किया था और इस विद्रोह का कार्ल मार्क्स ने विद्रोह की तीव्रता को देखते हुए, इस विद्रोह की व्यापकता को देखते हुए कार्ल मार्क्स ने अपने एक पुस्तक वाई नॉट्स वन इंडियन वेस्टनी में चर्चा किया और उसका नाम है संथाल विद्रोह। संथाल विद्रोह 1855-1856 ईस्वी में हुआ था, संथाल क्षेत्र में हुआ था, जिसका जो लीडर था सिद्धू, कानू, चांद, भैरव और भगनाडीह में इस विद्रोह की पूरी जो हम लोग पृष्ठभूमि तैयार की गई थी और वहाँ पर काफ़ी सारे संथाल लोगों ने इकट्ठा होकर के, जिसको हम लोग हुल विद्रोह भी कहते हैं या संथाल हुल भी कहते हैं, इसके बिगुल को बजाया था, जिसकी जो अग्रणी नेता हम लोग मानते हैं वो सिद्धू और कान्हू को मानते हैं। इस प्रकार से जो पर्टिकुलर इस प्रश्न का आंसर होगा कि कार्ल मार्क्स ने किस विद्रोह का इंडिकेट इंडिकेट किया है अपनी पुस्तक में, मुंडा संथाल कोल भूमिज, तो इसका आंसर होगा बी नंबर संथाल विद्रोह। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इतिहास प्रसिद्ध अठारह के विद्रोह के पूर्व छोटा नागपुर क्षेत्र में कितने सुसंगठित विद्रोह हो चुके थे? एक, दो, तीन, चार। तो इसका जो आंसर होगा वो सी होगा। इसमें तीन विद्रोह हुए थे। यदि मैं तीनों विद्रोह की बात करूं तो कोल विद्रोह, भूमिज विद्रोह और संथाल विद्रोह, ये तीन विद्रोह थे जो अठारह के विद्रोह के पहले हुए थे और वे सुसंगठित विद्रोह थे, और जो सबसे ज़्यादा सुसंगठित विद्रोह थे वो कोल विद्रोह थे। तो यदि हम लोग देखें तो पर्टिकुलर इस प्रश्न का आंसर होगा सी नंबर तीन विद्रोह। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अठारह के विद्रोह के पूर्व छोटा नागपुर क्षेत्र में तीन सुसंगठित विद्रोहों में से कौन विद्रोह शामिल नहीं था? अभी अभी हमने चर्चा किया और उसके अनुसार आप लोग इसका आंसर दे भी सकते हैं। कोल विद्रोह, भूमिज विद्रोह, संथाल विद्रोह, हो विद्रोह, चार ऑप्शन में जो तीन सुसंगठित थे वो कोल थे, भूमिज थे, संथाल थे, तो इसमें से हो विद्रोह नहीं था, तो इसका आंसर हो विद्रोह होगा। यदि हम चर्चा करें कि कोल विद्रोह कब हुआ था तो 1831-32 में हुआ था, भूमिज विद्रोह 1832-33 में, संथाल विद्रोह 1855-56 में, हो विद्रोह भी 1820-21 में हुआ था, जो कोल्हान क्षेत्र में हुआ था, छोटा नागपुर क्षेत्र के बाहर में। तो इस प्रकार से यदि आंसर हम लोग देखें तो सब झारखंड के ही विद्रोह हैं, कोल विद्रोह, हो विद्रोह, भूमिज विद्रोह, संथाल विद्रोह, बट संथाल जो पूर्व छोटा नागपुर क्षेत्र में कौन विद्रोह तीन हुए हैं तो उनमें से कोल भूमि संथाल है, हो इसके अंदर में नहीं है, तो इस प्रकार से इसका आंसर डी हो जाएगा, होल विद्रोह, ना हो विद्रोह। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह के विद्रोह के पूर्व छोटा नागपुर क्षेत्र में हुए तीन सुसंगठित विद्रोह में कौन सर्वाधिक सुसंगठित विद्रोह थे? कोल, भूमि, संथाल सभी महत्वपूर्ण थे। तो हमने अभी बताया सबसे ज़्यादा संगठित जो थे वो कोल विद्रोह थे। तो इस प्रकार से इसका आंसर ये होगा, कोल विद्रोह। Now next question is, पचतुई एक प्रकार का आबकारी कर था। 1824 में कंपनी सरकार ने आदिवासियों को किस प्री पेय पदार्थ पर यह कर लगाया गया था? शराब, ताड़ी, हड़िया सभी पर। आपको पता है झारखंड का मुख्य पेय पदार्थ भी है हड़िया, और इसका जो आंसर होगा ये हड़िया होगा। हड़िया इतनी ज़्यादा फेमस और घरेलू एज हम लोग कह सकते हैं कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री के रूप में, शराब इंडस्ट्री के रूप में हर घर में इस चीज़ का उत्पादन किया जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं कि राइस वाइन के रूप नाम से भी हम लोग हड़िया को जानते हैं। और राइस वाइन की स्प्रेडिंग एरिया को देख करके अंग्रेजों ने इसके ऊपर में भी एक्साइज ड्यूटी लगा दिया, और जो एक्साइज ड्यूटी का नाम था जो हड़िया के ऊपर लगा था उसका उसका नाम था पचतुई। तो पचतुई कर जो 1824 ईस्वी में कंपनी ने आदिवासियों के इस पेय पदार्थ पर लगाया था, तो उस पेय पदार्थ का नाम क्या है? हड़िया, यानी कि इसका सी नंबर इसका आंसर होगा। और इसको जो समाप्त किया गया था वो 1826 में काफ़ी ज़्यादा विद्रोह हुआ जमीनी स्तर पर, जिसके कारण से अंग्रेजों को पचतुई कर को वापस लेना पड़ा इंग्लिश गवर्नमेंट को। तो इस प्रकार से इसका जो एंडिंग हुआ वो 1826 में हुआ, और इसको इनिशिएट जो किया गया था अंग्रेजों द्वारा 1824 में किया गया था। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, पचतुई कर को कब समाप्त किया गया? तो आप लोगों के ये आसान क्वेश्चन है, आप लोग इसका आंसर दे सकते हैं 1826, 27, 28, 29। तो इसका आंसर होगा ए नंबर 1826। Now next question is, Chota Nagpur में कंपनी शासन के स्थापना काल से ही जनजाति विद्रोहों की एक सुदीर्घ परंपरा 19वीं से 20वीं शताब्दी बनी रही। फलतः कंपनी सरकार ने किस सैन्य बल का गठन किया? काफी एग्रेसिव था। अंग्रेजों ने इस क्षेत्र में एग्रेशन को देखते हुए उसने एक पुलिस बल का गठन किया था। आपको वही नाम बताना है। छोटा नागपुर, उसका नाम क्या है? छोटा नागपुर पुलिस बल, जमींदारी पुलिस बल, विद्रोह निरोधक सैन्य बल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर बी नंबर होगा, जमींदारी पुलिस बल की स्थापना की गई थी। Now next and last question for the second part of the discussions for today's. उस प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह छोटा नागपुर के किस जिले से प्रारंभ हुआ? भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कही जाने वाली अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह झारखंड में कहाँ से प्रारंभ हुआ? इसका प्रश्न का आंसर देना है देवघर, रांची, सिंहभूम, गिरिडीह। तो इसका आंसर होगा ए नंबर देवघर में। जिसे हम सभी को पता है कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उसका एक प्रमुख केंद्र के रूप में से बिहार यारा दानापुर रहे हैं, जिसका नेतृत्व हम लोग वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। और उसी से प्रभावित होकर के देवघर जिले में देवघर शहर के समीप स्थित एक गांव रोहिणी, जहां पर बत्तीसवीं रेजिमेंट हुआ करते थे, बत्तीसवीं रेजिमेंट के सैनिकों ने भी अंग्रेजों के खिलाफ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को आगे बढ़ाया। और इस प्रकार से हम लोगों ने जो देखा यहाँ पर जो विद्रोह बढ़ा था वो 12 जून अठारह सौ सत्तावन को इसका इनिशिएटिव किया गया था। और इस प्रकार से हम लोग देख रहे हैं कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह देवघर जिला से ही स्टार्ट किया गया था और इसका आंसर ए होगा देवघर जिला। तो आज हमने सीरियल नंबर 31 से लेकर के सीरियल 60 तक के सभी प्रश्नों पर चर्चा की, डिस्कस की। आप लोगों ने भी उम्मीद है इसको बनाने की कोशिश किए होंगे और इससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स, टर्म एंड कंडीशंस है उसके ऊपर भी हमने चर्चा करने का प्रयास किया। आप लोगों को ये पूरा सिक्स थर्टी क्वेश्चंस का डिस्कशंस कैसा लगा? यदि सेटिस्फैक्ट्री हो तो आप लोग ज़रूर इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आप लोग अपना करियर बिल्डिंग प्रोसेस में लगाएं और इसका बेनिफिट लें, दोस्तों को भी बेनिफिट लेने का एक मौका दें। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।